हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका हमारे चैनल Gharelu Tips and Tricks में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने घर की bathroom की tiles ko किस तरह साफ करें और इसे चमकाने का ऐसा नया तरीका लेके आई हूँ कि आपने कभी सोचा नहीं होगा। जब आप ये तरीके घर पे खुद अपनाएंगे तब आपको यकीन होगा। मैंने खुद घर पे ये तरीके अपनाए हैं और इन तरीकों से मैंने अपने घर के bathroom को बहुत ही अच्छे से क्लीन कर लिए हैं, इसे खूब अच्छे से चमका लिए हैं। आप अपने घर पे इसे ज़रूर यूज़ करें। और हाँ दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मुझे लाइक करें और सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं आपको अपने घर की bathroom दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं कि ये कैसे दिख रही है। ये इतनी गंदी हो गई है। देख रहे हैं आप, ये कैसे दिख रही है। मेरा bathroom बहुत छोटा है और bathroom में हम हाथ मुंह धोते हैं, नहाते हैं तो क्या होता है कि साबुन के, शैम्पू के छींटे जो हैं वो दीवारों पे लग जाते हैं और पानी के संपर्क में आने से इनका कलर कुछ इस तरह हो जाता है। ये देखिए, ये बिल्कुल दीवारों में जम जाते हैं और ये सूख के उसमें दाग लग जाते हैं, जो कि बहुत ही जिद्दी होते हैं, जिसे हम कितना भी साबुन या डिटर्जेंट से साफ कर ले, ये निकलने का नाम नहीं लेते। और इन्हें साफ करने का जो तरीका मैं आज आपको बताने जा रही हूँ वो बहुत ही नया और यूज़फुल है। आज मैं आपको पूरे bathroom की tiles ko saf करके दिखाऊंगी। दोस्तों, देख रहे हैं आप, ये कैसे दिख रही है। आगे पीछे सभी दीवारों में साबुन और साबुन और शैम्पू के छींटे लगे हैं जो कि जम जाते हैं। मैंने इसे काफ़ी टाइम से साफ नहीं किया था क्योंकि मुझे bathroom की tiles को क्लीन करने का वीडियो बनाना था आपके लिए। दोस्तों, मैं आपको नीचे की tiles को भी दिखाती हूँ। हम bathroom में जब बार-बार चप्पल पहनकर आते हैं तो इसमें धूल मिट्टी चिपक कर अंदर आ जाते हैं और tiles गीला होने के कारण उसमें चिपक सा जाता है, जिसकी वजह से पूरी tiles जो है वो गंदी हो जाती है। इसके किनारों में काला-काला गंदगी जमा हो जाता है, जिसके कारण हमारी tiles की चमक जो है वो डल पड़ जाती है। और इसे अगर आप सिर्फ डिटर्जेंट पाउडर से साफ करते हैं तो ये अच्छे से साफ नहीं होता, ये पूरी तरह से क्लीन नहीं हो पाता। तो चलिए दोस्तों, को पूरे bathroom को बहुत ही अच्छे से क्लीन करके दिखाती हूँ कि मैंने यहाँ पे ऐसा क्या सामान यूज़ किया है कि मेरे bathroom बिल्कुल नए की तरह चमक गए। दोस्तों, मैंने यहाँ पे बेकिंग सोडा यूज़ किया है।
जी हाँ दोस्तों, जो हम खाने में यूज़ करते हैं बस वही। ये हमें दो चम्मच लेना है, क्योंकि मैं पूरे bathroom को साफ करूँगी। उसके बाद लेंगे डिटर्जेंट पाउडर, ये भी हमें दो चम्मच लेना है। टाइल्स के जो जिद्दी दाग होते हैं वो सिर्फ डिटर्जेंट से साफ नहीं होते, इसलिए उसमें बेकिंग सोडा को मिलाया जाता है, क्योंकि बेकिंग सोडा बहुत ही पावरफुल होता है। इन दोनों को मिलाकर लगाने से बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। फिर इसमें हमें ऐड करना है हार्पिक टॉयलेट क्लीनर। ये आपको किराने की दुकान में तो आसान दुकान में तो आसानी से मिल जाता है। हार्पिक जो है वो टाइल्स की गंदगी को साफ करने के लिए बहुत ही पावरफुल होता है। दोस्तों, आपको यहाँ पे एक बात का ध्यान देना होगा, जब भी हम bathroom को क्लीन करते हैं तो हमें सेफ्टी ग्लव्स का यूज़ करना चाहिए, क्योंकि हम यहाँ पे डिटर्जेंट पाउडर के साथ हार्पिक टॉयलेट क्लीनर का यूज़ कर रहे हैं, जिससे हमारे हाथों को नुकसान पहुँच सकता है। अगर आपके पास सेफ्टी ग्लव्स नहीं है तो आप किसी भी पॉलीथीन का भी यूज़ कर सकते हैं, जिससे आपके हाथों को कोई रिएक्शन ना हो। दोस्तों, यहाँ देखिए इस टाइल्स को ये कैसे दिख रही है, इसमें एक परत से जम गई है। ये ज़िद्दी दाग जो टाइल्स में पीले पीले से दिख रहे हैं, वो टाइल्स के किनारों में भी काला काला सा हो गया है। आज इसे मैं बहुत ही अच्छे से क्लीन करके बिल्कुल नए की तरह चमका कर दिखाऊंगी। इसका ना बहुत ही अच्छा रिजल्ट आने वाला है। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में एक कमेंट तो ज़रूर करके बताइए कि आपको मेरा ये ट्रिक कैसे लगा। और हाँ दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मुझे लाइक करें और सब्सक्राइब करें। तो चलिए मैं आपको bathroom को साफ करके दिखाती हूँ। हार्पिक टॉयलेट क्लीनर को हमें दीवार में इस तरह लगा लेना है। दोस्तों, आप देख रहे हैं मैं इसे कैसे लगा रही हूँ। सामने के टाइल्स में मैं इसे अच्छे से लगा लूँगी। उसके बाद जो हमने बेकिंग सोडा और डिटर्जेंट पाउडर को मिला कर रखा था, उसे इस हार्पिक के ऊपर अच्छे से लगा लेंगे। दोस्तों, देख रहे हैं आप मैं कैसे लगा रही हूँ। बस इसी तरह, बस इसी तरह आपको लगाना है। और जो नीचे गिर रहा है वो वेस्ट भी नहीं होगा। उसे हम नीचे की टाइल्स को साफ करने के यूज़ में लाएंगे। उसके बाद हमें कोई भी एक ब्रश का यूज़ करना है। मैंने यहाँ पे सिंपल कपड़ा धोने का ब्रश यूज़ किया है। आप देख सकते हैं ये कैसे रिएक्ट हो रहा है, क्योंकि हार्पिक में एसिड मिला होता है, जिसकी वजह से ये बहुत ही पावरफुल होता है। इसे ब्रश की मदद से अच्छे से सभी जगहों में मिला लें।
आपके पास अगर बड़ा ब्रश है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। जहाँ जहाँ हमने हार्पिक लगाया है वहाँ वहाँ अच्छे से इसे मिला लें। मैंने इसे सभी जगहों में अच्छे से मिला लिया है। डिटर्जेंट पाउडर, बेकिंग सोडा और हार्पिक, ये तीनों को मिलाने से ये बहुत ही पावरफुल हो जाते हैं। जैसे ये बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। दोस्तों, और बस इसे इस तरह मिलाकर छोड़ दें। इसी तरह मैं पीछे की टाइल्स में भी लगा लूँगी। हमें पूरे टाइल्स में इस तरह हार्पिक को अच्छे से लगा देना है। देख रहे हैं आप मैं कैसे लगा रही हूँ। बस ऐसे ही आप पूरा इसे फैला दें। उसके बाद जो हमने बेकिंग सोडा और डिटर्जेंट पाउडर को मिला कर रखा था, बस उसे इस हार्पिक के ऊपर अच्छे से लगा लें। बस इसी तरह आपको सभी जगहों में लगाना है और कुछ भी नहीं करना है। और जो नीचे गिर रहा है वो वेस्ट भी नहीं होगा, उससे हम बाद में नीचे की tiles ko saf कर लेंगे। बस इसे भी आप ब्रश की मदद से अच्छे से मिलाते रहिए। जब ये पूरा अच्छे से मिल जाए, इसे अच्छे से घिस ले। देखिए घिस रही हूँ। दोस्तों, बहुत ज़्यादा हमें मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही एकदम अच्छे से साफ हो जाएंगे और हमारा bathroom जो है वो बिल्कुल नए की तरह दिखने लगेगा। दोस्तों, इसके बाद मैं नीचे की tiles को भी अच्छे से घिस लूँगी। जो भी गंदगी इसमें जमा है वो निकल जाएगा। Bathroom तो हम सभी रोज़ धोते हैं, लेकिन ये सिर्फ डिटर्जेंट से अच्छे से साफ नहीं होता है। दोस्तों, आज जो मैं आपको ट्रिक बताई हूँ उससे आपके bathroom बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाएंगे। जो किनारों में काला-काला दाग रह जाता है वो सब निकल जाएगा। इसे बस इसी तरह हमें अच्छे से घिस लेना है। मैंने पूरे bathroom को अच्छे से घिस के साफ कर लिया है। उसके बाद मैं आपको bathroom को धो के दिखाती हूँ। देखिए ये क्या, देखिए ये कैसे दिख रही है। इसमें लगे सारे जिद्दी दाग निकल गए हैं। ये पूरी तरह से क्लीन हो गई है। आप खुद देखिए, इसमें कहीं पे भी कोई गंदगी या दाग नहीं है, ना ही कोई पीलापन है। मेरी bathroom कितने अच्छे से साफ हो गई है, बिल्कुल नए की तरह चमक रही है। आप देख सकते हैं किनारों में भी कहीं पे भी कोई भी कालापन जमा नहीं है। दोस्तों, आपको मेरा ये तरीका कैसे लगा मुझे कमेंट करके तो ज़रूर बताइएगा। मैंने आपको पूरे bathroom ko saf करके दिखाया है कि ये कितने अच्छे से साफ हुई है।
आप इस ट्रिक को घर पे ज़रूर अपनाएं। मैं इसी तरीक़ों के नए नए वीडियो आपके लिए लाते रहूँगी। तो दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो कैसे लगा मुझे ज़रूर बताएं और मेरे चैनल Gharelu Tips and Tricks को लाइक करें, शेयर करें और मुझे सब्सक्राइब करें।